एक व्यापारी को बाजार में घूमते हुए एक बहुत अच्छी नस्ल का ऊँट दिखाई पड़ा। व्यापारी और ऊँट बेचने वाले के बीच काफी लंबी सौदेबाजी हुई और आखिर में व्यापारी ऊँट खरीदकर घर ले आया। घर पहुँचने पर व्यापारी ने अपने नौकर को ऊँट की काठी निकालने के लिए बुलाया। काठी के नीचे नौकर को एक छोटी सी मखमल की थैली मिली, जिसे खोलने पर उसे कीमती हीरे जवाहरात भरे होने का पता चला। नौकर चिल्लाया, मालिक आपने ऊँट खरीदा, लेकिन देखो इसके साथ क्या मुफ्त में आया है। व्यापारी भी हैरान था। उसने अपने नौकर के हाथों में हीरे देखे जो कि चमचमा रहे थे और सूरज की रोशनी में और भी टिमटिमा रहे थे। व्यापारी बोला, मैंने ऊँट खरीदा है न कि हीरे, मुझे इन्हें तुरंत वापस करना चाहिए। नौकर मन में सोच रहा था कि मेरा मालिक कितना बेवकूफ है। फिर नौकर बोला, मालिक किसी को पता नहीं चलेगा। पर व्यापारी ने एक न सुनी और वे तुरंत बाजार पहुंचा और दुकानदार को मखमली थैली वापस दे दी। ऊँट बेचने वाला बहुत खुश था। वे बोला, मैं तो भूल ही गया था कि अपने कीमती पत्थर मैंने काठी के नीचे छुपा रखे थे। आप बहुत ईमानदार हैं, इसीलिए इनाम के तौर पर आप कोई भी हीरा चुन सकते हैं। व्यापारी बोला, मैंने ऊँट के लिए सही कीमत चुकाई है, इसीलिए मुझे किसी उपहार की जरूरत नहीं है। पर जितना व्यापारी मना करता जा रहा था, ऊँट बेचने वाला उतना ही जोर दे रहा था। अंत में व्यापारी ने मुस्कुराते हुए कहा, जब मैंने थैली वापस लाने का सोचा तो मैंने दो सबसे कीमती हीरे इसमें से अपने पास रख लिए थे। इस कबूलनामे के बाद ऊँट बेचने वाला भड़क गया। उसने अपने हीरे जवाहरात गिनने के लिए थैली को तुरंत खाली कर दिया। वे बड़ी पेशोपेश में बोला, मेरे सारे हीरे तो यही हैं, तो सबसे कीमती दो कौन से थे जो आपने रख लिए? व्यापारी बोला, मेरी ईमानदारी और मेरा आत्मसम्मान। जिस जिसके पास ये दो हीरे हैं वे दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति हैं।